दोस्त, इस वीडियो में हम बात करेंगे मैटिक पॉलीगन का। मैटिक में आपको अभी कैसा मूवमेंट देखने को मिलता है, क्या है इसका सपोर्ट जोन है, क्या है इसका रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलेगा। इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे आपके एंट्री के बारे में, आपके टारगेट के बारे में। देखिए, जैसे मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि मैटिक में फोर आवर के अकॉर्डिंग आपको असेंडिंग ट्रायंगल का फॉर्मेशन देखने को मिलता है। जब हम अपने रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट देंगे तो मार्केट में अच्छी रिकवरी होगी, तो वहीं ब्रेकआउट हुआ है। अगर आपने मुझे फॉलो करके अपनी बाइंग करी होगी तो अभी आप प्रॉफिट में होंगे, और अगर आपने अभी तक अपनी बाइंग नहीं करी तो कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल है जहां पे आपकी बाइंग होगी, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्त, यहाँ वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारे चैनल से रिलेटेड हर एक अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम का लिंक भी मिल जाएगा, मेक श्योर आप हमारे टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। अब देखिए, अभी अगर हम मैटिक के ओवरव्यू की बात करें तो मैटिक का करंट प्राइस आपको 0.53 के रेंज में देखने को मिलता है। 14.5% का अपसाइड मूवमेंट है। अगर इसके हम 24 आवर के प्राइस फ्लक्चुएशन की बात करें तो ये आपको 0.46 से लेके 0.53 के रेंज में देखने को मिलता है। माइनर से जोन में फ्लक्चुएशन है, पर ओवरऑल रिकवरी हुई है इसके प्राइस में। अगर इसके हम मार्केट कैप की बात करें तो ये आपको 4 बिलियन के ऊपर देखने को मिलता है। 24 आवर में इसके ट्रेडिंग वॉल्यूम 636 मिलियन की है। अभी इसके ट्रेडिंग वॉल्यूम कम है, पर जैसे जैसे इसके ट्रेडिंग वॉल्यूम बढ़ेगी इसके प्राइस में आपको अच्छा ग्रोथ देखने को मिलेगा। अगर हम इसकी सप्लाई की बात करें तो सर्कुलेटिंग सप्लाई 9 बिलियन के ऊपर है। टोटल सप्लाई मैक्सिमम सप्लाई 10 बिलियन है। सप्लाई फिक्स है, तो जैसे जैसे इसकी डिमांड बढ़ेगी इसके प्राइस में ग्रोथ होगा। मैंने आपको एक चीज़ बताया था कि 4 सितंबर को जो मैटिक है वो ट्रांसफॉर्म होने वाला है, मतलब इसकी जो फॉर्म है वो चेंज होने वाली है, प्रॉपर्टीज चेंज होने वाली है, ये मर्ज होने वाला है पोल में, जिस वजह से यहाँ आपको एक फोमो देखने को मिल सकता है। तो उसी का फोमो आपको अभी मार्केट में देखने को मिलता है। तो आप लोगों ने फोमो एंट्री नहीं करनी है, आपने वेट करना है कि हायर हाई हायर लो में जब हायर लो लगे तब आपकी बाइंग होगी। अब अगर इसके हम इन्फो की बात करें तो इसकी इन्फो में आपको इसकी वेबसाइट मिल जाएगी, जहां विजिट करके आप इसके फंडामेंटल के बारे में रीड आउट कर सकते हैं। इसके कम्युनिटी में आप इसके ट्विटर हैंडल, टेलीग्राम, डिस्कॉर्ड को ज्वाइन कर सकते हैं फर्दर अपडेट के लिए। अब अगर इसके हम ऑल टाइम हाई की बात करें तो इसका ऑल टाइम हाई लगा था 2.92 का, जिसे ये 81% के डाउन ट्रेंड पे मिल रहा है। और जो मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में बताया था कि आपकी जो बाइंग है वो 0.40 के रेंज में होगी, तो आप देख सकते हैं इसका जो प्राइस है वो डंप होकर 0.39 तक गया, उसके बाद से रिकवरी हुई है, मतलब एंटी फील हो चुकी है। और जिन लोगों ने बाइंग करी है वहीं अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। कौन से लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग होगी ये हम डिस्कस करेंगे जब चलेंगे ट्रेडिंग व्यू पे। तो अब देख सकते हैं, पहले हमने मैटिक का 4 आवर का टाइम इंटरवल लिया हुआ है। 4 आवर के अकॉर्डिंग जब मार्केट में करेक्शन आया था तब मैंने आप लोगों की बाइंग कराई है, और उसके बाद से मैंने आपको बताया कि अगर आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके देखेंगे तो हम अप ट्रेंड में हैं और जो हमारा रजिस्टेंस है वो स्ट्रेट लाइन निकल के आ रहा है। ऐसे में जो पैटर्न फॉर्म होता है उसको हम बोलते हैं असेंडिंग ट्रायंगल का, और ऐसे पैटर्न में हम मैक्सिमम टाइम अपने रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट देते हैं। तो आप देख सकते हैं इसी रेजिस्टेंस को हमने एज अ सपोर्ट यूज़ करा है, उसके बाद से आपको रिकवरी देखने को मिलती है।
अब हमारे ई में आप देख सकते हैं बुलिश क्रॉसओवर हुआ है और इन बिटवीन मार्केट में अच्छी वॉल्यूम भी आई है। तो अब आपको यहाँ पे जो मूवमेंट है ना वो हायर हाई हायर लो का मिलेगा। तो हमने हायर हाई मार्क करा है। अब आपको वेट करना है कि हायर लो बनाए जहाँ पे आपकी बाइंग हो सकती है। अगर आपने ये बॉटम मिस कर दिया है या यहाँ पे 0.40 वाला बॉटम मिस कर दिया है तो आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी सेकंड अपनी बाइंग की। फिलहाल अभी मार्केट में रिकवरी होगी अगर हम स्पेशली बात करें मैटिक का। अब देखिए ये तो था मैटिक का फोर आवर का टाइम इंटरवल। अब अगर इसके साथ इसके हम डेली टाइम इंटरवल की बात करें तो आप देख सकते हैं डेली के अकॉर्डिंग मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे जो हमारा सपोर्ट है वो भी डिक्रीजिंग साइड में है और जो रजिस्टेंस है वो भी डिक्रीजिंग साइड में है और जो पैटर्न फॉर्म हो रहा है इसको हम बोलते हैं फॉलिंग एज का, और फॉलिंग एज का पैटर्न बुलिश पैटर्न होता है। ऐसे में हम अपने रजिस्टेंस का ब्रेकआउट देते हैं और उसके बाद से मार्केट में आपको रिकवरी देखने को मिलती है। रिकवरी जब होती है तो हम सबसे पहले जो हमारा प्रीवियस टॉप होता है उसको जाके हिट करते हैं। उसके बाद जब हम इस लेवल को एज ए सपोर्ट यूज़ करेंगे तो आपको जो टारगेट है वो 0.75 का मिल जाएगा। उससे पहले आपका टारगेट 0.50 का था, तो हमने पहले टारगेट को अचीव कर लिया है। फर्दर जो आपको टारगेट मिलेगा वो मिलेगा 0.75 का। तो अब जो आप अपनी बाइंग करेंगे वो 0.75 के टारगेट के लिए करेंगे। धीरे धीरे देखें हमारे ईएमएस का डायरेक्शन चेंज हो रहा है अपसाइड में। तो अगर डायरेक्शन चेंज होता है ईएमएस का तो मार्केट में रिकवरी होगी और अभी अच्छी मार्केट में वॉल्यूम भी आ रही है। अगर ये मर्ज होता है तो इसकी प्रॉपर्टीज़ भी चेंज होंगी। कोई भी अगर अपग्रेड वर्जन आता है मैटिक में तो अच्छा खासा इसका जो प्राइस है वो ग्रो कर सकता है। जो आप अभी बाइंग कर रहे हैं लॉन्ग टर्म अगर आप विजन रख के अपनी बाइंग कर रहे हैं तो आपका जो टारगेट है वो मिनिमम होगा फाइव एक्स का और उसके बाद से मैक्सिमम आप टेन एक्स तक अपना टारगेट प्रेडिक्ट कर सकते हैं। मतलब तीन डॉलर से लेके और पाँच डॉलर का टारगेट मैटिक ईजिली आपको प्रोवाइड कर देगा। बाकी अगर आपने इनकेस हाई प्राइस में बाय करा है तो मैंने आप लोगों को बोला था कि 0.40 के रेंज में आपका डीसीए होगा। अगर आपने कर लिया होगा तो आपका एवरेज प्राइस डिक्रीज हो गया होगा। अगर आपने डीसीए नहीं करा होगा और फंड अगर आपके पास ना हो तो नॉर्मली आप अपने ट्रेड को लॉन्ग टर्म के लिए भी होल्ड कर सकते हैं। तो होप आपको ये वीडियो का अपडेट अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको हमारे videos अच्छे लगते हैं प्लीज़ videos को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।